जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। तो प्यारे बच्चों, कल क्लास फोर का weekly test लिया जाएगा और कल हिंदी और English का weekly test होगा। इस वीडियो में हम 23 March 2024 को हिंदी में आने वाले क्वेश्चंस को देखने वाले हैं, जो कि कल आपके weekly test में पूछे जाएंगे। बहुत ही शानदार से प्रश्न है बच्चा। सबसे पहले तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। यदि आपने भारतवर्ष Classes को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत ही शानदार से प्रश्न है, उसका उत्तर आप नोट कर लीजिए। तो पहला प्रश्न पूछा जाएगा, बीजूका की सूरत देख कौन हड़कते हैं? विकल्प दे रखा है नील गाय, भैंस, सांड या पक्षी। तो यहाँ पर आप चुनोगे नील गाय, ठीक है। जो नील गाय है वो बीजूका की सूरत देखकर हड़कते हैं। वैसे तो सभी होना चाहिए, नील गाय, भैंस, सांड, पक्षी सभी हड़कते हैं, लेकिन नील गाय यहाँ पर सभी अच्छा होगा। पांव जमा कर धरती में अपनी ड्यूटी पर अड़ा रहता है कौन? नील गाय, बीजूका, सांड या ये सभी? तो इस प्रश्न में सही विकल्प यहाँ पर होगा बी, बीजूका। जो बीजूका है वो अपना पांव धरती में जमाकर ड्यूटी पर अड़ा रहता है। तीसरा प्रश्न, किसान का हमजोली और फसलों का रखवाला करता है पक्षी, भैंस, बीजूका या सांड? बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा बच्चा? बिल्कुल सही, बीजूका होगा। जो बीजूका है वो किसान का हमजोली, हमजोली मतलब होता है मित्र, हमजोली मतलब होता है मित्र। वह क्या करता है? वह फसलों का रखवाला है और किसान का मित्र है। चौथा प्रश्न, पिंकी मात्र कितने वर्ष की उम्र में पूरे विश्व में एक जाना पहचाना नाम बन गई थी? आठ वर्ष, नौ वर्ष, दस वर्ष या ग्यारह वर्ष? बताइएगा बच्चे इसका सही उत्तर क्या होगा? बिल्कुल सही, इसका उत्तर होगा नौ वर्ष। नौ वर्ष की उम्र में पूरे विश्व में जाना पहचाना नाम बन गई थी, ठीक है। बी विकल्प सही है, बी विकल्प सुनिएगा। पांचवा प्रश्न, पांचवा प्रश्न यहाँ दे रखा है, वृत्त वृत्त चित्र का नाम पिंकी के नाम पर स्माइल पिंकी रखा गया और पिंकी को 2009 में ऑस्कर अवार्ड मिला। ऑस्कर अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? खेल जगत में, फिल्म जगत में, विज्ञान जगत में या साहित्य जगत में? बताइए बच्चा इसका सही उत्तर क्या होगा? बिल्कुल सही, इसका सही उत्तर होगा बी, फिल्म जगत में। फिल्म जगत का सबसे बड़ा अवार्ड ऑस्कर अवार्ड मिलता है और यह किसे मिला है? स्माइल पिंकी को मिला है। बी विकल्प सही होगा, ठीक है। एक बार फिर से देख लीजिए, पहले का ए, दूसरे का बी, तीसरे का सी, चौथे का बी और पांचवें का बी होगा। चलिए यहाँ पे आता है पिंकी बड़ी होकर क्या बनना चाहती है, तो आप पाठ पढ़िएगा स्माइल पिंकी, आपको इसका उत्तर मिल जाएगा।
दिए गए मुहावरे का अर्थ लिखिए। पहला दे रखा है आंख का तारा होना। आंख का तारा होना यानी बहुत प्यारा होना। जैसे कौशल्या के आंख के तारे राम थे, यानी राम के आंख, राम कौशल्या के आंख के तारे थे, बहुत प्यारे थे। ईद का चांद होना यानी गायब हो जाना। राम सुरेश के पैसे लेकर ईद का चांद हो गया यानी गायब हो गया। पिंकी की तरह आप बड़ा होकर क्या बनना चाहते हैं? तो आप अपना हिसाब से लिख लीजिए, आपको जो बनना है, पुलिस बनना है, डॉक्टर बनना है, शिक्षक बनना है, जो बनना है आप लिख लीजिएगा। नौवां प्रश्न, दिए गए शब्दों के विपरीत अर्थ लिखिए। विपरीत यानी उल्टा अर्थ, जैसे दिन, दिन का उल्टा आप लिखोगे वहाँ पे रात। बड़ा, बड़ा का उल्टा वहाँ पे लिखेंगे छोटा। भाई, भाई का उल्टा लिखेंगे बहन, ठीक है। और देश, देश का उल्टा लिखेंगे विदेश। नोट कर रहे हैं आप, बहुत अच्छे। भारत के चार पड़ोसी देश के नाम लिखिए। प्यारे बच्चों, सुबह पाँच बजे आप लोगों का न्यूज और क्विज होता है, उसमें जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है मैं सभी को करवाता हूं बच्चा, आपको उन्हें बहुत देखना है और उसी से आपको ये सारे अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पे नोट कीजिए, लिखिएगा श्रीलंका। देखिए मैं लिख रहा हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो सकता है चूँकि मैं इसे पेन से नहीं उंगलियों से लिखना होता है। श्रीलंका, फिर यहाँ पे लिखिएगा म्यांमार, म्यांमार, श्रीलंका, फिर लिखिएगा नेपाल, नेपाल, नेपाल और, नेपाल, और अंत में लिखिएगा भूटान। ये चार देश हो गए। वैसे तो पाकिस्तान भी है, बांग्लादेश भी है, ठीक है। तो आप यहाँ चार ही पूछ रहे हो, चार ही लिखिए। तो ये थे क्वेश्चंस आपके कल के weekly test के लिए। अभी कुछ ही देर में English का भी अपलोड हो जाएगा, तो English वाला भी आप देख लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Thank you बच्चा।